ये नज़ारा है पटना के मसौढ़ी के Radheshyam Nagar का, लेकिन ये पानी बाढ़ के कारण यहाँ जमा नहीं हुआ है, बल्कि नाली का गंदा पानी है। ईटीवी भारत की ग्राउंड रिपोर्ट में पता चला कि पिछले पाँच महीने से लोग ऐसे ही नारकी जीवन व्यतीत कर रहे हैं। जी हाँ, पिछले पाँच महीने से सीवर का गंदा पानी इस मोहल्ले के घरों और सड़कों पर तैर रहा है। मोहल्ले वासियों का क्या कहना है, आप भी सुनिए।
सर यहाँ पर सबसे भारी प्रॉब्लम है गंदा पानी है उसके वजह से बीमारी भी हो रहा है सब लोगों को। बच्चा लोग को स्कूल जाने में परेशानी हो रही है। छोटा छोटा बच्चा है बड़ा बच्चा तो किसी तरह मतलब कपड़ा चेंज करके आगे जाके कपड़ा चेंज करते हैं यहाँ से तो पूरा कपड़ा गीला ही हो जाता है। आगे जाके कपड़ा चेंज करते हैं यहाँ से छोटा बच्चा बिल्कुल भी स्कूल नहीं जा पा रहा है।
कितने दिनों से पानी यहाँ जमा हुआ है?
चार पाँच महीने से पानी लगातार जमा है थोड़ा भी पानी एक इंच कमता है फिर भर जाता है।
हम लोग चार महीना से डूबे हुए हैं पानी में बच्चा सब के आने जाने में बहुत कष्ट है और जितना इमरजेंसी काम है उसमें और बहुत ज़्यादा कष्ट है। इसलिए हम लोग को कोई उपाय किया जाए जल्दबाजी। आ, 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 होना चाहिए उपाय अस्थाई।
एक तरफ सीएम के सात निश्चय योजना के तहत नली गली योजना को सुदूरवर्ती इलाकों तक पहुंचाने की कोशिश हो रही है, तो राजधानी से सटे इस मोहल्ले में ही योजना की कलई खुलकर रह गई है। मसौढ़ी का Radheshyam Nagar पइन के किनारे अवस्थित है, जहां शहर भर के नाले का पानी ओवरफ्लो होकर भर आया है और बाढ़ जैसे हालात पिछले पाँच महीने से बने हुए हैं। अब लोग आंदोलन करने की चेतावनी दे रहे हैं। वहीं ईटीवी भारत की खबर पर संज्ञान लेते हुए नगर परिषद मसौढ़ी के कार्यपालक पदाधिकारी जगन्नाथ यादव ने पानी निकालने के आदेश निर्गत किए हैं।
देख ही रहे हैं कि क्या हाल है, आप खुद आए हैं इसमें, वो आपको भी पता है। इसका जल्दी से निदान हो तब तो ठीक है, अगर नहीं होगा तो कल हम लोग रोड जाम कर देंगे पेट्रोल पंप पे, पूरा मसौढ़ी देखेगा इस न्यूज़ को। वोट मांगने के टाइम तो सब आ जाते हैं, आज कोई नहीं आते हैं, कहाँ चले गए सब? नहीं दिख रहा है किसी नेता को, विधायक को।
से आना जाना लेन देन जो करना सारा चीज़ ठप हो गई है। कोई विकास का कोई रास्ता नहीं नज़र आ रही है। और इस महल्ले में इतना जल जमाव हो गया है कि ज़्यादातर मलेरिया हो सकता है, बच्चों का तबीयत खराब हो सकता है। और अचानक अगर रात में तबीयत खराब हो जाती है तो हम लोग डॉक्टर के पास जाने में मजबूर हो जाते हैं। परिवार को कैसे लेकर बाहर जाएंगे, कैसे उसका इलाज करेंगे, तो इसका समाधान होनी चाहिए।
उन मरीजों को बहुत परेशानी हो रही है, चूंकि निकलने में बहुत ही परेशानी को झेलना पड़ता है। लगभग कमर भर पानी में पूरे 50 से अधिक घर के लोग इसमें रह रहे हैं। पिछले कई महीने से लोग परेशान हैं। शशि भारत मसौढ़ी।